commonwealth games जो कि एक अंतर्राष्ट्रीय मल्टी स्पोर्ट यानी बहु खेल प्रतियोगिता है, उसमें भारत को इस बार बड़ा नुकसान होने वाला है। ऐसा क्यों? तो क्योंकि भारत की जिन खेलों में एक्सपर्टीज थी वो आधे खेलों को ही बाहर कर दिया गया है। नमस्कार, मैं हूं prachi khandelwal और कौन-कौन से खेलों को बाहर कर दिया गया है, साथ ही इससे भारत को क्या नुकसान होगा, ये सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो दो हज़ार छब्बीस में ग्लासगो में commonwealth games होने वाले हैं और अब खबर ये आई है कि इस दो हज़ार छब्बीस वाली गेम्स से cricket, badminton, shooting, hockey, squash, table tennis, कुश्ती, ट्रायथलॉन और आर्चरी, इन सभी गेम्स को हटा दिया गया है। तो अब ग्लासगो commonwealth games में केवल दस कोर इवेंट ही होंगे। इसमें athletics, swimming, artistic gymnastics, track cycling, netball, weight lifting, boxing, judo, bowls और बास्केटबॉल शामिल हैं। ये सभी इवेंट जो है वो चार स्थानों पर होंगे। इसके अलावा पैरा खिलाड़ियों के इवेंट होंगे। बता दें कि पहले ये commonwealth games australia में होने वाले थे, फिर पिछले साल ऑस्ट्रेलिया की जो सरकार है उन्होंने आयोजन से इनकार कर दिया, तो इसके बाद गेम्स को ग्लासगो स्कॉटलैंड में कराने का फैसला किया गया। देखिए, पिछले commonwealth games जो दो हज़ार बाईस में इंग्लैंड के बर्मिंघम में हुए थे, इसमें उन्नीस खेल शामिल थे और भारत ने यहां बारह खेलों में इकसठ मेडल जीते थे। इसमें से बाईस गोल्ड मेडल थे। भारतीयों ने कुश्ती में बारह, वेट लिफ्टिंग में दस, एथलेटिक्स में आठ, मुक्केबाजी और टेबल टेनिस में सात सात ऐसे सबसे ज़्यादा मेडल्स जीते थे। और भारतीय विमेंस क्रिकेट टीम ने सिल्वर मेडल भी जीता था। हॉकी, कुश्ती, बैडमिंटन, शूटिंग में भारत ने सारे commonwealth games मिलाकर अब तक दो सौ छियासी मेडल्स जीते हैं, जिनमें एक सौ उनचास गोल्ड मेडल शामिल है। देखिए, मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट यानी एक ही इवेंट में कई सारे खेलों का आयोजन करना वैसे भी पूरी दुनिया के सामने चुनौती होती है। छोटे मोटे देश तो ऐसे इवेंट्स के आयोजन के बारे में सोच भी नहीं सकते। अब इस फैसले का भारतीय खिलाड़ियों पर कई तरह से असर पड़ेगा। पहले तो जो खेल बाहर हुए हैं उसमें भारत की मेडल दावेदारी काफ़ी मजबूत थी। इसे ऐसे समझिए कि दो हज़ार बाईस commonwealth खेलों में भारत ने इकसठ मेडल जो जीते थे उसमें से आधे यानी तीस मेडल उन खेलों में आए थे जो दो हज़ार छब्बीस में commonwealth खेलों का हिस्सा तक नहीं होंगे। भारत में सरकार commonwealth खेलों में मेडल जीतने वाले खिलाड़ियों को सरकारी नौकरी भी देती है, उन्हें इनाम भी मिलता है। अब नए हालात में बहुत से एथलीटों को इन सुविधा से वंचित रहना पड़ जाएगा, इसलिए भी भारतीय एथलीटों में निराशा है। वैसे इन खेलों की दुनिया में भी राजनीति जमकर होती है, लेकिन इस बार राजनीति से ज़्यादा बात पैसों की है। रिपोर्ट्स के मुताबिक जब विक्टोरिया को मेज़बानी मिली थी तब खेलों के आयोजन का अनुमानित खर्चा करीबन तेरह से पंद्रह लाख करोड़ रुपए था, जो बढ़कर दो गुने से भी ज़्यादा हो गया।
तो इसका नतीजा ये निकला कि commonwealth games फेडरेशन के साथ तय नियम और शर्तों के मुताबिक विक्टोरिया ने मेज़बानी के लिए मना कर दिया था। विक्टोरिया की ना के बाद पहला संकट तो ये था कि दो हज़ार छब्बीस commonwealth खेलों को रद्द करना पड़ेगा। ऐसे में commonwealth games फेडरेशन ने कुछ और देशों से संपर्क किया, उन्हें भरोसा दिया कि कुछ आर्थिक मदद भी देंगे, लेकिन खेलों को रद्द होने से बचाना चाहिए। ऐसे में स्कॉटलैंड के शहर ग्लासगो ने हाँ तो बोला, लेकिन इस शर्त के साथ कि वो खेलों की मेज़बानी पर ज़्यादा खर्च नहीं कर सकते। ऐसे हालात में commonwealth games फेडरेशन के पास दो ही विकल्प थे, या तो दो हज़ार छब्बीस commonwealth खेलों को रद्द कर दिया जाए या फिर ग्लासगो की शर्तों को मान लिया जाए। ग्लासगो की शर्तों को आसान भाषा में समझे तो उनका कहना था कि वो उन्हीं खेलों का आयोजन कराएंगे जिनका इंफ्रास्ट्रक्चर पहले से ही उनके पास मौजूद है। कोई नया स्टेडियम, किसी पुराने स्टेडियम में बड़े पैमाने पर बदलाव या फिर किसी भी तरह की और तैयारी के लिए वो तैयार नहीं थे। फिर commonwealth games फेडरेशन ने इसके लिए हाँ कर दी, जिसके बाद ऐसा हुआ कि दो हज़ार छब्बीस commonwealth games में cricket, hockey, badminton, shooting, wrestling, table tennis जैसे लोकप्रिय खेल नहीं होंगे। बता दें कि वैसे भी खेलों की आयोजन समिति के पास इसका अधिकार होता है कि कोर खेलों को छोड़कर बाकी खेलों को घटा बढ़ा सकते हैं। कोर खेल यानी एथलेटिक्स, स्विमिंग, जिम्नास्टिक्स जैसे खेल। तो क्योंकि ग्लासगो में पहले भी commonwealth खेलों का आयोजन दो हज़ार चौदह में हुआ था, इसलिए ऐसे कोर खेलों के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर पहले से ही मौजूद है। ऐसे में hockey, cricket, rugby, badminton, table tennis, shooting जैसे लोकप्रिय खेल बाहर हो गए। तो अब commonwealth games जो है उसमें भारतीय एथलीटों का भाग लेना ज़्यादा फ़ायदेमंद नज़र नहीं आ रहा। लेकिन क्या इस वजह से हमारे एथलीट्स को दो हज़ार छब्बीस गेम्स का बहिष्कार करना चाहिए? आपको क्या लगता है? इस वीडियो पर आपकी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और सब्सक्राइब कीजिए news connect.
देश दुनिया की हर बड़ी खबर देखिए हर घंटे नई खबर के साथ सिर्फ आपके अपने चैनल news connect पर। News Connect यानी खबरों से आपका कनेक्ट। News Connect को लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि आप रहें हर वक्त हर खबर से अपडेटेड।